Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, हम पढ़ रहे हैं chapter number 3 fibre to fabric कि किस तरह से हम फाइबर की हेल्प से हमारे फैब्रिक बनाते हैं। वेल, हमने आपको बताया था कि जो आपका फाइबर है वो आपको नेचुरल तरीके से भी मिल जाता है और सिंथेटिक तरीके से भी। नेचुरल में भी देखें तो कुछ एनिमल से आपको मिल जाते हैं या फिर कुछ प्लांट से। जैसे अगर अपन एनिमल की बात करें तो आपको एनिमल से मिलने वाले फैब्रिक्स कौन-कौन से हैं या फाइबर कौन-कौन से हैं, तो वूल है, सिल्क है, तो ये सारे जो मटेरियल है ये हमें एनिमल से मिलते हैं। सिंथेटिक की बात करें तो सिंथेटिक क्या होते हैं? Synthetic nylon, polyester, they all are the synthetic type of fibres, right. So अब एनिमल्स से मिलने वाले जो आपके फाइबर्स हैं और प्लांट से मिलने वाले फाइबर्स हैं, प्लांट वाले तो खैर आप ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं आपकी प्रीवियस क्लासेस में, आपने क्लास सिक्स्थ में पढ़ा होगा कि हम जूट की हेल्प से किस तरह से आ, कपड़े बनाते हैं या फिर कुछ ऐसे बैग्स बनाते हैं और बनाना लीव्स की मदद से भी बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। तो वेल ये सारी चीज़ें आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बट इस चैप्टर में आपको क्या पढ़ना है, इस चैप्टर में आपको पढ़ना है कि जो वूल और सिल्क है जो कि आपको एनिमल से मिलने वाले फाइबर्स हैं, ये कहाँ कहाँ से कौन कौन से एनिमल से मिलते हैं और इनको बनाने की प्रोसेस क्या है। मतलब बनाने की मतलब ये होता है कि फाइबर से आप इसको फैब्रिक में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो सबसे पहले चलिए जानते हैं कि जो वूल है उसका यूज़ हम कम करते हैं। तो वेल देखिए, जब विंटर सीजन आता है तो आप क्या करते हैं, गर्म कपड़े पहनते हैं। गर्म कपड़ा कपड़े मतलब वुलन वियर करते हैं आप। और जब आपकी नॉर्मल समर का मौसम होता है तो आप कॉटन वियर करते हैं। तो इन दोनों को अलग-अलग विंटर्स में पहनने का क्या मतलब है, अलग-अलग मौसम में, वेदर्स में पहनने का क्या मतलब है। तो वेल देखिए, विंटर के टाइम पे आप पहनते हैं गर्म कपड़े मतलब वुलन्स। तो वुलन क्या करता है एक्चुअल में, ये जो वुलन्स होते हैं ये एयर के बैड कंडक्टर होते हैं। बैड कंडक्टर का मतलब अपने अंदर से एयर को पास नहीं होने देते। तो जब आप एक कोट पहन लेते हो वुल का, तो एयर जो आपकी बॉडी तक आने वाली थी, आपकी स्किन तक जो पहुंचने वाली थी, वो वहीं पर कहीं पर ट्रैप हो जाती है उन वुल्स के अंदर, ठीक है। तो ये जो फाइबर है जो कि एयर को ट्रैप करे, ये हमें मिलता है फेरी फरी एनिमल्स से, ठीक है। ये जो फरी एनिमल्स होते हैं ये कौन-कौन से होते हैं, तो चलिए डिस्कस करते हैं इनके बारे में। तो सबसे पहले जो फरी एनिमल है वो होता है वूल, या फिर हम जिसको कहते हैं शीप, ठीक है। वेल इसको आपने जनरली देखा होगा, आपके शहरों में आप देखते होंगे कि गर्मियों के टाइम पर बहुत सारे भेड़ बकरियां चराने वाले आपको आसपास दिखते हैं। तो ये भाई यहाँ पर क्यों आ जाते हैं, क्योंकि ये लोग जहाँ पर रहते हैं ना, ठीक है, वहाँ पे गर्मियों के मौसम में थोड़ी ज़्यादा दिक्कत आ जाती है। ठंड के मौसम में इनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन गर्मियों में ये अपनी उस जगह को छोड़ करके इसलिए यहाँ पर आते हैं ताकि ये प्रॉपर तरीके से इन सभी को फीड करवा सकें। ठीक है, तो चलिए वेल, जैसे कि जो मैंने आपको वूल के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए, पहले तो हम उनको फिर से डिस्कस कर लें कि wool is obtained from the hairy animals like sheep, goat, yak and many others animal. Well, जो वूल है वो हमें इन सारे एनिमल्स से मिलता है। The hair present in the body of animal trap the air in between the hair fibre, hairy fibres. Well, आपको मैंने बताया कि ये जो हवा है वो इनके हेयर में ही कहीं पर ट्रैप हो जाती है। The trapped air being a poor conductor of heat prevents the flow of heat from the body to the cold surrounding and vice versa, thereby makes these animal feel warm. Well, ये जो फरी एनिमल्स होते हैं एक्चुअल में क्या होता है कि इनके अंदर ना तो ठंडी हवा आ पाती है, ना ही क्या होता है इनके बॉडी की जो हीट है वो बाहर जा पाती है, क्योंकि जो इनकी बॉडी का जो फर होता है ना वो कुछ इस तरह से होता है कि आने वाली ठंडी ठंडी हवाओं को, ठीक है, जो आपकी ठंडी एयर होती है उसको भी ये बाहर अंदर नहीं पहुंचने देती, ना तो यहाँ से जाने वाली हीट को ये बाहर जाने देती है। ठीक है, तो इसके लिए क्या होता है कि इसलिए जो ये जो जितने भी ऐसे एनिमल्स हैं ये जनरली पहली बात तो ठंडी जगहों पर पाए जाते हैं और ये सभी अपने आप को गर्म महसूस करते हैं। तो वेल यही जो फर हैं इनके, ठीक है, वो हमें हेल्प करते हैं हमारी ठंडियों में। तो क्या किया जाता है कि गर्मियों के मौसम में जब ज़्यादा गर्मी होती है तो इन एनिमल्स की जो स्किन होती है उसमें से हम फर्स को निकाल लेते हैं, जिनका यूज़ हम हमारे कपड़े बनाने में करते हैं। अब इस दौरान अब आप ये सोचेंगे कि आपने उनके स्किन के ऊपर से फर निकाल लिए, तो भाई ये जो फर अपन निकालते हैं ये उन एनिमल्स की हेल्प करने के लिए ही तो करते हैं। क्या है कि अगर गर्मियों का मौसम है और आपने और ज़्यादा आप गर्म कपड़े अगर आपको कोई पहना दे तो आपको कैसा लगेगा, आपको घुटन होने लगेगी। उसी तरीके से इन एनिमल्स के साथ में है। अब गर्मियों का टाइम है, गर्मियों के टाइम में क्या चाहिए इन लोगों को, थोड़ा सा इनका बॉडी जो है वो नॉर्मल टेम्परेचर चाहती है। तो अगर फर लगे रहेंगे तो ये नॉर्मल हवा जो है वो उनकी स्किन तक नहीं पहुंचेगी। तो वही गर्मियों में हम उनके फर को हटा देते हैं ताकि वो उनके जो बॉडी है वो थोड़ी सी ठंडी रह सके। ठीक है, तो वेल आ जाते हैं वापस से अपने फाइबर्स पर। तो मैंने आपसे कहा कि वो, वो फाइबर्स जो कि हमें वुलन फाइबर्स जो हैं वो हमें फरी एनिमल्स से मिलते हैं। तो फरी एनिमल्स कौन-कौन से होते हैं, चलिए इनके बारे में ज़रा डिस्कस करें। तो animal fibre tends to have some characteristics in common such as warmth, elasticity and ability to felt, but each is a little different. Okay, देखिए जो एनिमल के फाइबर्स होते हैं या एनिमल से मिलने वाले जो फाइबर होते हैं, स्पेशली वुलन फाइबर की बात करें या फिर फरी फाइबर्स की बात करें, तो इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब हर चीज़ की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कि वो आ, कैसा कैसा होता है। जैसे आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स है कि किसी की कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, मान लीजिए कि वो बहुत तेज़ दौड़ लेता है, किसी के कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कि बहुत अच्छा गा सकता है। उसी तरीके से इनके फाइबर की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है कि ये बहुत अच्छी गर्मी देता है, वार्मथ देता है, इलास्टिसिटी जो है, ठीक है, इलास्टिसिटी मतलब इजीली ये स्ट्रेच हो जाना, ठीक है, and ability to felt. Felt मतलब क्या होता है कि शीट में कन्वर्जन होना, ठीक है, इस तरह से जो शीट फॉर्म में अगर इनका जो फर है वो कन्वर्ट हो जाए तो उसको कहते हैं फेल्ट हो जाना, राइट। तो ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स के अकॉर्डिंग अलग अलग एनिमल्स के फर अलग अलग जगह पर यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स तीन है, ये ज़रूरी नहीं कि हर एनिमल में हो, हर फरी एनिमल्स में हो, किसी में हो सकता है वार्मथ और इलास्टिसिटी मिल रही हो लेकिन वो फेल्ट नहीं होता हो, किसी में हो सकता है वार्मथ और फेल्ट तो हो रहा है लेकिन इलास्टिसिटी इतनी अच्छी ना हो। तो फिर अकॉर्डिंग टू उनके ये कैरेक्टरिस्टिक्स इनकी जो एप्लीकेशन है वो अलग अलग जगह होती है। तो चलिए आ जाते हैं सीधे अपन अपने पॉपुलर फाइबरस एनिमल्स पर कि जो कि आपको फाइबर देते हैं। तो सबसे पहला जो एनिमल जिसके बारे में आपने ऑलरेडी सुन रखा है वो है शीप, ठीक है। सो शीप आप कहाँ देखते हो? आपने देखा होगा पहाड़ी इलाकों में जो आपके ये शीप को पालने वाले लोग होते हैं वो उन्हें लेकर के घूमते रहते हैं। शीप कैसे दिखती है? ऊपर से कुछ इस तरह से दिखती है, ठीक है। ये क्या खाते हैं? वेल ये सब ग्रास खाते हैं या पत्तियाँ खाते हैं छोटी छोटी से, ठीक है, पेड़ जो प्लांट्स होते हैं जो उनकी सॉफ्ट सॉफ्ट लीव्स होती है इनको खाते हैं। अब वेल इनका जो फर होता है ना वो बहुत ज़्यादा यूज़ में आता है, ठीक है। इनका जो फर है वो सबसे ज़्यादा वर्सेटाइल होता है क्योंकि ये बहुत अच्छी इलास्टिसिटी भी इसकी बहुत अच्छी होती है, ये बहुत ज़्यादा वार्म भी होता है, एब्जॉर्बेंट भी होता है और ड्यूरेबल होता है, ठीक है। फेल्ट ये इतने अच्छे से नहीं हो पाएगा लेकिन ये इलास्टिक इसकी बहुत अच्छी है, वार्म बहुत अच्छा है होता है, गर्म अच्छा होता है। एब्जॉर्बेंट का मतलब अगर आप इसको किसी डाई में डालोगे तो ये कलर को बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। और ड्यूरेबल मतलब लंबे टाइम तक चलने वाला होता है, ठीक है। तो इनका वूल जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो पहला एनिमल जो कि आपको वूल देता है वो है शीप, ठीक है। तो शीप वूल जो होता है इसके बारे में जो ज़रूरी पॉइंट है जो आपको याद में रखना है, पहली चीज़ तो wool is the most common and versatile animal fibre. ये जो वूल है वो सबसे ज़्यादा कॉमन और वर्सेटाइल एनिमल है। इट इज़ नेचुरली इलास्टिक, ठीक है। इसका जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, इस इस तरह से मिलने वाले फाइबर का कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर बात करें तो इसकी इलास्टिसिटी बहुत अच्छी होती है, बहुत वार्म होता है, एब्जॉर्बेंट होता है और ड्यूरेबल होता है, ठीक है। अब वेल फर है ये तो, तो ऑब्वियस सी बात है ये सॉफ्ट तो होगा ही। तो जो कैरेक्टरिस्टिक्स नेक्स्ट है वो क्या है, इट्स सॉफ्टनेस, ठीक है। लेकिन इसकी जो सॉफ्टनेस है ना वो भी वेरी करती है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू ब्रीड। हो सकता है कि कुछ ऐसे शीप्स हों जिनकी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट फर है, लेकिन कुछ ऐसे भी शीप्स होते हैं जो थोड़े हार्ड फर के होते हैं, ठीक है। So its softness varies somewhat among breeds of the sheep. Breed के अकॉर्डिंग इनकी जो सॉफ्टनेस है वो कम या ज़्यादा हो सकती है। Wool felts easily because the scaly fibers latch onto each other. Well, इनका जो वूल है वो फेल्ट्स भी इजीली हो सकता है। फेल्ट्स मतलब जनरली आपने देखा होगा कि कभी-कभी वुलन के कालीन या कारपेट्स मिलते हैं, राइट। तो ये कारपेट कब बन सकते हैं? जब कोई चीज़ आसानी से फेल्ट हो जाए या शीट जो बनती है। तो ये जो फाइबर है ये आसानी से फेल्ट भी हो जाता है क्योंकि the scaly fibre latch on to each other, क्योंकि जो इनका स्केली फाइबर होता है, जस्ट उसके स्केली का मतलब जस्ट स्किन के ऊपर से निकाला हुआ, ठीक है। तो ये जो स्केली फाइबर है वो एक दूसरे से बहुत अच्छे से बंधा हुआ रहता है, मतलब जो अगर अपन एक एक उसके हेयर की बात करें इसके फर की, तो वो एक दूसरे से अच्छे तरीके से बंधा हुआ रहता है, इसलिए इसको अपन आसानी से फ्लैट कर सकते हैं, फेल्ट कर सकते हैं या कारपेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। क्लियर? तो वह सबसे पहला एनिमल जो हमने फाइबर एनिमल के बारे में पढ़ा वो था शीप या वूल, जिसके बारे में आपको क्या याद रखना है कि बहुत ही वर्सेटाइल है, इसके सा-, अंदर सारे गुण हैं, सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है। जैसे कि ये इलास्टिसिटी अच्छी होती है, वार्मथ इसकी अच्छी होती है, एब्जॉर्बेंट होता है, ड्यूरेबल होता है। क्लियर? सो पहला आपका था शीप। देन अपन चलते हैं अल्पाका पर। तो अल्पाका जो है वो थोड़ा और सॉफ्ट मटेरियल देने वाला एनिमल है, ठीक है। इससे मिलने वाला जो वूल है ना वो बहुत ही ज़्यादा सिल्की होता है। अब सिल्की क्यों होता है? क्योंकि ये लेस स्केली होता है। स्केली मतलब जितना ज़्यादा आप स्किन के पास से किसी फर को निकालेंगे ना वो उतना ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होगा। लेकिन आप क्या करोगे, जैसे कि अगर इसके ऊपर ऊपर का बीच बीच का अगर आपने पोर्शन निकाला तो वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट सा आपको और सिल्की सिल्की सा फील होगा, ठीक है। ये अल्पाका जो है वो इंडिया में तो आपको थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। जनरली आप बाहर कंट्रीज से इसका मटेरियल हमें ज़्यादा मिलता है। उसमें भी अल्पाका में भी अगर बेबी अल्पाका की अगर आप बात करें ना तो वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो वेल अल्पाका के बारे में याद रखिएगा, alpaca fibre is softer than the wool. क्या है पहला पॉइंट तो कि ये वूल से ज़्यादा सॉफ्ट होता है, ठीक है, because it is less scaly, क्योंकि स्केली थोड़ा कम होता है। It has a natural silky feel. The soft, the softest alpaca comes from the baby alpacas. Alpaca is luxury fibre which is growing in popularity, ठीक है। ये थोड़ा सा लग्जरी होता है, मतलब क्योंकि देखिए बाहर से आने वाला है और ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का है तो थोड़ा सा ज़्यादा महंगा होता है as compare to normal wool. चलिए, तो सेकंड आपने देखा एनिमल, थर्ड देखते हैं कि थर्ड कौन सा है। तो थर्ड है कैश्मीरी गोट। तो कैश्मीरी गोट जो होता है वो क्लासिकल लग्जरियस फाइबर देने वाला एक एनिमल है, ठीक है। सो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। अगर आप इसके पिक्चर को देखोगे तो और बाकी दोनों पिक्चर्स को याद करिए जो नॉर्मल आपकी शीप की या फिर अल्पाका की थी, ये जो कैश्मीरी गोट होती है वो देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट लग रही है कि अगर आप उसको छुएंगे ही तो आपको जो सॉफ्टनेस है वो मिलेगी। दूसरी चीज़ कि ये बहुत बल्कि होता है, बल्कि मतलब इनके जो फर है ना वो थोड़े ज़्यादा लंबे होते हैं एज़ कंपेयर टू शीप, ठीक है। शीप या फिर जो अल्पाका है वो थोड़े से इस तरह से आपको मुड़े मुड़े से इनके फर दिखेंगे, लेकिन इसका जो फर है वो इस तरह से सिल्की सिल्की सा और थोड़ा सा लंबा होता है, थोड़ा सा लेंथ इनकी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो जो थर्ड एनिमल है जो कि आपको वूल दे रहा है वो कौन सा है, Cashmere goat. So Cashmere the classical the classic luxury fibre is exponentially soft with a less shiny look that alpaca. It is also extremely warm without being bulky. ठीक है, वेल ये बहुत ज़्यादा भारी नहीं होता, हल्का होता है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। ओके, सो नेक्स्ट है एंगोरा गोट, जिसे अपन मोहेर कहते हैं। मोहेर जो है ये जनरली अपने कश्मीर रीजन में ज़्यादा पाया जाता है, राइट। सो एंगोरा गोट जिसको आप मोहेर नाम से जानेंगे अगर आप उस रीजन में जाते हैं तो, तो mohair is very fine, silky and shiny, ठीक है। आ, उसी की तरह इंडिया में पाया जाने वाला ये बहुत ही सिल्की शाइनी होता है। It is specially good at absorbing rich dye. Kid mohair again is softer and more curly that adult mohair. Mohair does not felt. Well, mohair सारी चीज़ें होती है, बहुत सिल्की होता है, बहुत शाइनी होता है, सॉफ्ट होता है। इसका भी जो किड मोहेर होता है उसके अगर अपन हेयर की बात करें तो वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। तो इनका जनरली यूज़ कपड़े बनाने में किया जाता है, ऑब्वियस सी बात है, जहाँ पे फरी कोट्स बनाने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। लेकिन अगर अपन सोचे कि इसकी मदद से हम कुछ ऐसी चीज़ बनाएं जो कि फेल्ट हो जाए तो ये बिल्कुल भी नहीं होगा। Clear? Mohair does not felt, याद रखिएगा। चलिए, तो इसके बाद आपको ये मैंने जो चारों नाम बताए बिल्कुल अच्छे से याद रखिएगा। ओके, देन आगे आते हैं एंगोरा पर। तो अंगोरा जो है ना एक ऐसी तरीके की आ, प्रजाति है जिसमें रैबिट भी होते हैं और गोट्स भी होते हैं। तो रैबिट और गोट दोनों के जो हेयर्स होते हैं ना वो इतने ज़्यादा फ्लफ़ी और सॉफ्ट से होते हैं कि इनका यूज़ ना जनरली बच्चों के कपड़े, जो छोटे-छोटे अपने बच्चे होते हैं, जो गर्म कपड़े उनके बनते हैं, उनका, उनको बनाने में इनके फाइबर का यूज़ किया जाता है। तो देखिए आप डायग्राम को देखिए कितना प्यारा सा एकदम फ्लफी फ्लफी सा एक रैबिट है, right. So Angora rabbit, Angora is extremely soft and silky feeling. Angora fibre is known for its fluffy halo effect, ठीक है। बहुत प्यारा सा फ्लफी सा आप एक समझ लीजिए कि आपको एक मैंने कॉटन का रोल दे दिया हो, ठीक है, वो भी बिल्कुल सॉफ्ट कॉटन जो कि आप टेडी बियर्स में देखते हो तो उससे भी सॉफ्ट रहता है ये। Okay, it's often combined with other fibres because it's felt easily with wear. Well, इसको क्या करते हैं हम, इसको मिक्स करते हैं दूसरे फाइबर के साथ क्योंकि बहुत ही आसानी से फेल्ट हो जाता है, तो ड्यूरेबल बना रहे इसके लिए हम इसको दूसरे फाइबर्स के साथ पे कंबाइन करके यूज़ करते हैं, ठीक है। एंगोरा के बाद आता है कैमल। तो आपको पता होना चाहिए कि भाई जो कैमल है ना उसके भी कपड़े बनते हैं, उसके भी जो आप देखते हो कि ठंडियों में जो कोट पहने जाते हैं तो उसके अंदर ना कैमल का भी मटेरियल लगा हुआ रहता है। तो camel typically collected from the soft under coat of the Bactrian camel of the Himalayan region, ठीक है। सो Camel hair is naturally temperature regulating, lightweight and mean minimally elastic. It does not felt easily. जो कैमल का हेयर है इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि मैंने अभी आपको पढ़ करके बताए वो आपको याद रखने हैं कि पहली चीज़ कि हिमालयन रीजन में पाए जाने वाले जो कैमल्स हैं ना, सिर्फ हम उनका यूज़ करते हैं, हम नॉर्मल कैमल्स की बात नहीं करें जो कि आपको राजस्थान रीजन में मिलेंगे। हिमालयन रीजन में कुछ इस तरीके के कैमल्स आपको देखने को मिलेंगे। ये जो कैमल के हेयर होते हैं वो नेचुरल रेगुलेटर होते हैं टेम्परेचर के, अकॉर्डिंग टू टेम्परेचर ये काम करते हैं। बहुत ज़्यादा ठंड है तो आपको गर्माहट महसूस होगी और ठंड के टाइम अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है ना, मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी में तो आप कोट पहनेंगे नहीं पहली बात तो, लेकिन अगर थोड़ा एटमॉस्फेयर गर्म हो गया है तो आपको बहुत हीट भी नहीं देगा ये, ठीक है। तो ये एक नेचुरल टेम्परेचर रेगुलेटिंग होता है, तो कैमल के लिए ये पॉइंट एक अलग से आपको याद रखना है, क्लियर। और दूसरी चीज़, ये लाइट वेट होगा, बहुत ही इलास्टिसिटी इसकी थोड़ी कम होती है और फेल्ट भी नहीं होता। ये सारे पॉइंट्स आपको कैमल के लिए याद रखने हैं, क्लियर। सो नेक्स्ट फाइबर जो कि हमें एनिमल से मिलता है वो है सिल्क। अभी मैंने आपको वूल के बारे में बताया और कुछ एनिमल्स के बारे में हमने डिस्कशन किया जो कि वूल देते हैं। अब बारी आती है सिल्क की। आपने अपने घर में देखा होगा कि आपकी मम्मी के पास बहुत सारे सिल्क मटेरियल की साड़ियाँ होती हैं। तो वेल सिल्क का सबसे ज़्यादा यूज़ इसी तरीके के क्लोथ्स बनाने के लिए, महंगी महंगी साड़ियाँ बनाने के लिए सिल्क मटेरियल का यूज़ किया जाता है। तो ये सिल्क हमें किस एनिमल से मिलता है? तो सिल्क जो है वो मिलता है सिल्क वॉर्म से। तो आप इसको देख रहे हैं, ये एक सिल्क वॉर्म है, ठीक है। सिल्क वॉर्म होता क्या है, तो इसका लाइफ साइकिल तो मैं आपको आप हमारे नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊँगी, लेकिन सिल्क वॉर्म एक तरीके का इंसेक्ट आप मान सकते हैं जो कि मलबरी लीव्स को खाता है। मलबरी एक ट्री होता है, उसकी लीव्स को ये खाते हैं, ठीक है। खा करके ये क्या करता है, कैकून अपने ऊपर एक डेवलप कर लेता है, ठीक है। सबसे पहले धीरे धीरे वो खाता है और कुछ दिनों के बाद अपने आप को ग्रो करने के लिए अपने ऊपर एक तरीके का एक आप ये मान सकते हैं थ्रेड का एक छोटा सा गोला टाइप, ये जो आप देख रहे हैं ना, ऐसा एक मटेरियल बना लेता है। तो हमें फिर सिल्क वॉर्म से मतलब नहीं होता, ये तो बड़ा हो जाता है और कैटरपिलर, मतलब उसको आप कैटरपिलर भी कह सकते हैं, और उसके बाद वो उस कैकून को छोड़ करके चला जाता है। ये जो कैकून है इसी से हमें मिलता है सिल्क। आप इसमें जो थ्रेड देख पा रहे हैं ना, ये थ्रेड होते हैं सिल्क थ्रेड। तो सिल्क थ्रेड जो है वो बहुत मजबूत मटेरियल का होता है, इसलिए इसका वेट भी आपको अगर देखोगे ना तो बहुत थोड़ा सा आपको एज़ कंपेयर टू वूल थोड़ा ज़्यादा ही मिलेगा, ठीक है। तो वेल ये जो सिल्क से ये जो कैकून है इससे आप सिल्क कैसे लेते हैं और ये इसको बनने की पूरी प्रोसेस क्या है, ये मैं आपको हमारी नेक्स्ट क्लास में ज़रूर बताऊंगी। फिलहाल आपके लिए जानना ये ज़रूरी है कि और जो दूसरा मटेरियल है जो कि हमें एनिमल से मिलता है वो क्या होता है, तो वो होता है सिल्क, जो कि आपको सिल्क वॉर्म से मिलता है, ठीक है। So silk is the fibre which is mulberry silk worm. Mulberry मतलब जो कि मलबरी ट्री के लीव्स को खाए, ठीक है। So silk is the fibre which the mulberry silk worm make its cocoon out of. Individual fibres are long, thin, smooth and lustre. अगर एक फाइबर की बात करें, इससे मिलने वाला जो फाइबर होता है वो काफ़ी लंबा होता है, पतला होता है, इसलिए ना इसके इससे बनने वाला जो डिज़ाइन है वो बहुत अच्छा बन जाता है और इसलिए साड़ी भी बहुत अच्छे से इससे प्रिपेयर हो सकती है। बहुत स्मूथ होता है और लस्ट्रस होता है, ठीक है, लस्टर भी इसका काफ़ी अच्छा होता है। Silk is very strong for its its weight. वैसे इसका जो वेट होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, अच्छा स्ट्रॉन्ग होता है ये मटेरियल। तो वेल इसके बारे में डिटेल तो मैं आपको आगे बताऊंगी, फिलहाल आपने ये जाना कि कौन कौन से जो एनिमल्स हैं उनकी मदद से हमें animal fibre मिलता है। तो बिल्कुल याद रखिएगा, वूल और जो सिल्क है, वूल जो आपको है वो आपको बहुत सारे एनिमल्स हमने आपको बताए, लाइक शीप बताया, ठीक है, अल्पाका के बारे में हमने बात की, कैश्मीरी गोट की बात की, देन हमने एंगोरा गोट के बारे में पढ़ा, अंगोरा रैबिट के बारे में हमने डिस्कस किया और कैमल, ठीक है। तो इन सभी से हमें क्या मिलता है, animal fibre मिलता है, वूल मिलता है। इसके अलावा सिल्क वॉर्म के हेल्प से हमें सिल्क मिलता है। वेल, ये जो एनिमल्स हैं, सिल्क वॉर्म जो है, इसके लिए तो आपको आ, पता होना चाहिए कि ये फार्मिंग की जाती है सिल्क वॉर्म्स की। तो इसके लिए पर्टिकुलर एक पूरा प्लांट बनाया जाता है, एक फील्ड में एक एरिया बनाया जाता है, हट बनाई जाती है जहाँ पर इन सिल्क वॉर्म को पाला जाता है, जिससे हमें केकून मिल सके। सो, एनिमल, ये जो वूल एनिमल्स होते हैं ये कहाँ कहाँ पर जनरली पाए जाते हैं, तो आप देखोगे कि याक जो है, याक वूल जो है स्पेशली हमें लेह लद्दाख के साइड में या तिब्बत लद्दाख के साइड में ज़्यादा देखने को मिलेगा और वहीं से हमें याक वूल मिलता है जो कि हमारे पूरे इंडिया में फिर ट्रांसपोर्ट होता है। इसके बाद अंगोरा वूल, अंगोरा वूल जो है वो अंगोरा गोट से मिलता है। जनरली इसको अपन कश्मीरी गोट भी कहते हैं। ये कश्मीर रीजन में ज़्यादातर पाई जाती हैं। अंगोरा गोट जो है या फिर जो कश्मीरी गोट होती हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती हैं, इसलिए इनका यूज़ हम किस लिए करते हैं, इसलिए हम इसका यूज़ पश्मीना शॉल बनाने के लिए करते हैं, ठीक है। The fur on the body of camel is also used as a wool, जैसे कि मैंने आपको बताया था। ये जो कैमल्स हैं, ठीक है, जो कि कहाँ कौन से रीजन में, हिमालयन रीजन के जो कैमल्स हैं उनका यूज़ हम किस लिए करते हैं, उनका भी, इनके भी हेयर्स का जो यूज़ है वो फरी कोट्स बनाने के लिए किया जाता है। क्लियर। अब इसके बाद जो लैम है या अल्पाका है, ये एक्चुअल में ना हमारी इंडिया में नहीं होते, ये जनरली पाए जाते हैं साउथ अमेरिका में। तो क्योंकि ये बाहर से आने वाला प्रोडक्ट है इसलिए ये थोड़ा सा महंगा होता है, ऑल्दो ये क्वालिटी में नॉर्मल वूल से थोड़ा ज़्यादा बेहतर होता है। तो वेल ये पॉइंट्स जानना ज़रूरी था कि ये सारे जो एनिमल्स हैं ये कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं। वेल नेक्स्ट क्लास में मैं आपको बताऊंगी कि life cycle of silk worm क्या होती है, कि सिल्क वॉर्म एक्चुअल में बनता कैसे, मतलब उससे हमें कैकून कैसे मिलता है, राइट। वेल इससे पहले कि अगर आपने कोई वीडियो नहीं देखे हैं तो आप बिल्कुल जाइए हमारे W W dot magnet brains dot com की साइट पर आप जाएंगे तो आपको नीचे क्लासेस दिखेगी। जस्ट आप क्लास को सिलेक्ट करेंगे तो आपको science का एक फोल्डर दिख जाएगा। science के फोल्डर में जाएंगे ना तो आपको सारे वीडियोस दिख जाएंगे, चैप्टर वन के या उसके पहले के जितने भी चैप्टर्स हैं सभी के वीडियोस वहाँ अवेलेबल हैं। ओके, बस आपको जाना है, उस पर वॉच नाउ करते साथ ही चैप्टर दिखेगा, उसके टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ आपको वहाँ दिखेंगे, ठीक है। टॉपिक पर क्लिक करेंगे तो आपको वीडियो दिखेगा। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, देखने के बाद लाइक करके बताएं, कमेंट करके बताएं कि आपको पसंद आया है या नहीं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी रिसेंट अपडेट है वो आप तक पहुंच जाए। इसे शेयर करें अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ भी जो किसी और क्लास में है, क्योंकि हमारे पास है hundred percent free classes from kindergarten to class twelfth. मैं मिलूंगी मेरी नेक्स्ट क्लास में। Till then stay happy, stay healthy. Thank you so much.